नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, कसे आहात बेटा? मजेत ना? स्वस्थ राहा, मस्त राहा आणि pw सोबत अभ्यास करत राहा। मी तुम्हा सगळ्या लोकांचं स्वागत करत आहे India's biggest online as well as offline learning platform that is Physics Wallah. आणि मी आहे तुमचा physics टीचर अनिकेत सर। आणि बेटा या व्हिडिओ पासून आपण सुरुवात करत आहोत ELECTRIC CURRENT THROUGH CONDUCTORS। बऱ्याच विद्यार्थ्यांच्या कमेंट्स होत्या की सर स्टार्ट करो, ELECTRIC CURRENT स्टार्ट करो, सर ELECTRIC CURRENT स्टार्ट करो। तो बेटा आज आप लोगों को ये वाला लेक्चर भी अच्छी तरह से मिलने वाला है। तो देखो क्या कवर करने वाले हैं इस पर्टिकुलर लेक्चर में। आज हम कुछ चीजें कवर करेंगे। जैसे सबसे पहले हम यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश करेंगे ELECTRIC CURRENT क्या होता है, डायरेक्शन क्या होता है, कौन सा हमें लेना है, उसका डेफिनेशन, उसका ऐसा यूनिट क्या है बेटा। Then flow of current through the conductors, उसे भी समझने की कोशिश करेंगे। ड्रिफ्ट स्पीड, यहाँ पे हम drift velocity या फिर ड्रिफ्ट स्पीड के बारे में चर्चा करेंगे। Ohm's law, Ohm's law को भी समझने की कोशिश करेंगे। Then physical origin of the Ohm's law and what are the limitations of the Ohm's law. तो ये सारी चीजें आज के इस लेक्चर में हम अच्छी तरह से कवर करने की कोशिश करेंगे। बहुत बार मैंने कमेंट सेक्शन में भी पढ़ा है कि अगर कुछ हम एक्स्ट्रा चीजें पढ़ा देते हैं तो वहां पे बच्चे पूछते हैं कि सर ये कहाँ पे लिखा गया है, टेक्स्ट बुक में कहाँ पे बेटा। तो एक चीज अच्छी तरह से समझ लेना, टेक्स्ट बुक में सारी चीजें हैं, उसके अलावा हम कुछ एक्स्ट्रा भी हम कवर करने की कोशिश करते हैं क्योंकि हमें अलग-अलग एग्जाम भी देने हैं, सिर्फ सीईटी नहीं देना है, हमें अलग-अलग एग्जाम भी देना है, तो हम थोड़ा सा वहां तक भी जाकर वापस आने की कोशिश करते हैं। तो बेटा मेरे ख्याल से ये आगे से ऐसे वाले अगर कमेंट नहीं करोगे तो ये मेरे लिए भी अच्छा रहेगा, आप लोगों के लिए भी अच्छा रहेगा। कमेंट करते हो कोई प्रॉब्लम है नहीं, लेकिन समझ लेना अगर हम कुछ एक्स्ट्रा चीज आप लोगों को देने की कोशिश कर रहे हैं इसका मतलब उसका कुछ इंपॉर्टेंस रहेगा और वो हमेशा होता है। सिर्फ आप लोगों को अभी कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से समझ के लेना है क्योंकि अगले साल जैसे ट्वेल्थ शुरू हो जाएगा, बहुत सारी चीजें ट्वेल्थ में दी गई नहीं है, लेकिन हमें उसे कवर करके आज बेसिक कवर करके आगे निकलना होता है, तो वही सारी चीजें हम इलेवन से ही कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, सो ये कुछ अलग-अलग पॉइंट्स है जो आज की इस लेक्चर में हम पढ़ने की कोशिश करेंगे बेटा। Now ELECTRIC CURRENT, ELECTRIC CURRENT क्या होता है सब लोगों को पता है, सब लोगों ने नाइन टेंथ में इसे समझने की सीखने की कोशिश की है, तो हम यहाँ पे इसका ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। By using the definition, the time rate of flow of charge, यहाँ पे क्या लिखा है बेटा, the time rate of flow of charge through any cross section is called as a current. तो करंट का मतलब क्या होता है बेटा, करंट का मतलब देखना, I is equal to Q divided by T।
Time rate of flow of charge. Okay, charge किस तरह से फ्लो हो रहा है विद इन गिवन टाइम, तो उसे कहा जाता है बेटा current. So I is equal to Q by T. तो देखो ये इसका सिंपल फॉर्मूला है, हमें याद रखना है क्योंकि डायमेंशनल एनालिसिस में बेटा हमें इसको यूज करना होता है। हमने ये बहुत बार किया है डायमेंशनल एनालिसिस में। तो I is equal to Q Q by T, ये आप लोगों को अच्छी तरह से पता है। अगर मैं यूनिट के बारे में बात करूं तो चार्ज होता है मेरा कूलम में, टाइम होता है बेटा मेरा सेकंड में, और इसे ही हम कहते हैं बेटा एम्पियर, इसे ही हम कहने वाले हैं एम्पियर। तो ऐसा यूनिट अगर देखा जाए, ऐसा यूनिट अगर देखा जाए तो इसका ऐसा यूनिट है बेटा एम्पियर, इसका ऐसा यूनिट है एम्पियर। आ, अगर मैं इसके डायमेंशंस फाइंड आउट करने की कोशिश करूं, अगर मैं करंट के डायमेंशंस फाइंड आउट करने की कोशिश करूं तो डायमेंशंस मुझे मिल जाएंगे M zero L zero T zero A raise to one, और मैं डायरेक्टली लिख सकता हूं बेटा इसे ए रेस टू वन। समझ लेना ये चीज, क्योंकि ये one of the fundamental quantities है। हमने फर्स्ट लेक्चर में देखा था, यूनिट्स एंड मेजरमेंट के लेक्चर में देखा था कि फंडामेंटल क्वांटिटी, फंडामेंटल यूनिट्स किस तरह से है। तो ये one of the fundamental quantity है। तो देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये जो फॉर्मूला है बहुत इंपॉर्टेंट है डायमेंशनल एनालिसिस में, क्योंकि बहुत बार मुझे क्यू दिया जाता है, मुझे क्यू को लिखना होता है बेटा आई इंटू टी, क्यू को लिखना होता है बेटा मुझे आई इंटू टी, ठीक। तो ये थोड़ा सा याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे बेटा एवरेज करंट। अब एवरेज करंट का फॉर्मूला क्या होता है, तो एवरेज करंट का फॉर्मूला देखना, I average which is equal to delta Q divided by delta T. तो चार्ज कितना फ्लो हो रहा है, डिफरेंस कितना है चार्ज का, ओके, गिवन टाइम इंटरवल में। अगर मैं टाइम इंटरवल के बारे में बात करूं तो मुझे एवरेज करंट मिल जाता है। एक चीज हमेशा याद रखना, जैसे ही एवरेज वाला वर्ड आता है तो बेटा ये डेल्टा में कन्वर्ट हो जाएगा, ये मुझे मिल जाएगा delta Q divided by delta T. अब देखना इंस्टेंटेनियस करंट, अगर मैं इंस्टेंटेनियस करंट कहता हूं तो बेटा मुझे इस एवरेज करंट को लिमिट लगाना पड़ेगा, ये हमने सीखा था। हमेशा एक चीज याद रखना, अगर मुझे इंस्टेंटेनियस वैल्यू निकालनी है तो मुझे बेटा 100% डिफरेंशिएशन करना है। मुझे क्या करना है वहां पे, डिफरेंशिएशन करना है। डिफरेंशिएशन करने के लिए बेटा मुझे एवरेज वैल्यू पता होनी चाहिए। अगर मैं इस एवरेज वैल्यू को लिमिट्स लगा दूं, मैं कुछ इस तरह से कर सकता हूं, delta T tending towards zero, this will become as delta Q divided by delta T. ये हो जाएगा मेरा delta Q divided by delta T, और अब मुझे इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट मिल जाएगी which is equal to delta Q divided by, sorry, D Q divided by D T, D Q divided by D T. तो ये कुछ इस तरह से instantaneous value and average value मुझे मिल जाएगी।
तो मेरे पास अब तीन फॉर्मूले आ चुके हैं। फंडामेंटल फॉर्मूला है मेरा I is equal to Q by T, in general definition है करंट की। अब उसके बाद हमने यहाँ पे देखा बेटा एवरेज करंट, आई एवरेज क्या होता है, तो वो होता है बेटा delta Q divided by delta T. अगर मैं चेंज लेने की कोशिश करूं, चेंज का रेशियो लेने की कोशिश करूं, या फिर मुझे गिवन टाइम इंटरवल दिया गया हो, तो उस केस में मैं एवरेज वैल्यू निकाल सकता हूं। And in case of instantaneous current, इस एवरेज वैल्यू को अगर मैं लिमिट लगा दूं, delta T is tending toward the zero, अगर डेल्टा टी बहुत ही छोटा है, बहुत ही कम है, तो मुझे इंस्टेंटेनियस गिवन इंस्टेंट पे उसकी वैल्यू मिल जाएगी। मतलब मुझे इसको, इस डेल्टा सॉरी इस क्यू को डिफरेंशिएट करना पड़ेगा विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तब जाके मुझे इंस्टेंटेनियस करंट मिलने वाला है। तो ये बेसिक बेसिक सी चीजें हैं डेफिनेशन के साथ। तो आगे बढ़ते बेटा, नेक्स्ट ELECTRIC CURRENT के बारे में हम थोड़ा सा बात करेंगे, that is direction of electric current. Current का डायरेक्शन किस तरह से होता है। तो बेटा करंट के दो डायरेक्शन होते हैं, समझ लेना। तो एक होता है कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट और दूसरा होता है बेटा direction of flow of electron. तो ये मुझे कंसीडर करके चलना पड़ेगा। तो देखो यहाँ पे आप लोग दो डायग्राम देख सकते हो। इलेक्ट्रिक फील्ड हमने राइट डायरेक्शन में अप्लाई की है, पॉजिटिव चार्जेस देख सकते हो। तो ये जो मुझे दिखाई दे रहा है ना, अगर मैं प्लस से माइनस की तरफ जाने की कोशिश करूं, प्लस से माइनस की तरफ जाने की कोशिश करूं, तो वो कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट होता है। तो ये जो फर्स्ट डायग्राम है, ये फर्स्ट डायग्राम किसका है बेटा? तो ये फर्स्ट डायग्राम है मेरा कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट, जो कि हम लेते हैं पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ। और कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट में हम पॉजिटिव चार्जेस कंसीडर करने वाले हैं। कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट में हम पॉजिटिव चार्जेस कंसीडर करने वाले हैं। यहाँ पे देखना, जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में मेरे पॉजिटिव चार्ज भी फ्लो करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये होता है मेरा कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट। अगर मैं यहाँ पे सिंपल डायग्राम ड्रॉ करने की कोशिश करूं तो देखना ये आप लोगों ने किया है। मैं यहाँ पे एक बैटरी लगा रहा हूं, यहाँ पे एक resistance ले रहा हूं, और मैंने आप लोगों को पूछा है कि यहाँ पे कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट किस तरह से होगा। तो हमें एक चीज पता है, चार्जेस कहां से फ्लो होते हैं? बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से। मतलब करंट मेरा कुछ इस डायरेक्शन में फ्लो होने वाला है। अगर मैं ये येलो कलर में मार्क करके रख दूं यहाँ पे, ये जो येलो कलर वाला है, तो ये क्या है बेटा मेरा कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट।
ये क्या है मेरा कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट। ठीक, अगर मैं यहाँ पे फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन को लेने की कोशिश करूँ तो बेटा ये कंप्लीटली इससे उल्टा हो जाएगा। तो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन देखना, ये होता है मेरा फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन जो कि अपोजिट डायरेक्शन में रहेगा, flow of electrons, flow of electrons, okay ठीक। तो यहाँ पे भी देख सकते हो जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है उसके अपोजिट डायरेक्शन में मेरे इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करने की कोशिश कर रहे हैं। तो कुछ इस तरह से होता है। एक चीज हमेशा याद रखना, अनटिल एंड अनलेस मेंशन, हमें ये इलेक्ट्रॉन फ्लो को कंसीडर नहीं करना है, हमें कंसीडर करना है पॉजिटिव चार्जेस किस तरह से फ्लो कर रहे हैं। मतलब हमें कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट ही कंसीडर करना है, जो कि हमेशा पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ ही फ्लो करने वाला है। दैट मींस जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में करंट भी फ्लो करेगा। ओके, जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में मेरा करंट भी यहाँ पे फ्लो करने वाला है। Next, next part is the charge on a current carrying conductor. मतलब जो भी मेरा वायर होता है जिसमें से मेरा करंट पास करने की कोशिश कर रहा है उसके ऊपर क्या चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, या फिर वो न्यूट्रल होता है। तो बेटा एक चीज हमेशा याद रखना, जैसे ही कोई करंट फ्लो होता है ना, किसी भी वायर में से करंट फ्लो होता है, तो मतलब क्या हो रहा है, सपोज करना कि पॉजिटिव चार्जेस मेरे इस डायरेक्शन में चल रहे हैं, ओके, पॉजिटिव चार्जेस मेरे इस डायरेक्शन में चल रहे हैं, मतलब ये मेरा कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट बन रहा है। ये क्या बनेगा, कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट बनेगा। लेकिन एट द सेम टाइम अगर मैं इलेक्ट्रॉन के बारे में चर्चा करूँ, यहाँ पे उसको समझने की कोशिश करूँ, तो इलेक्ट्रॉन मेरा इस डायरेक्शन में फ्लो करने की कोशिश कर रहा है। मतलब जितने पॉजिटिव चार्ज मेरे इस डायरेक्शन में गए हैं उतने ही negative charge that is electrons मेरे इस डायरेक्शन में गए हैं। अगर मैं इसका हिसाब लगा दूँ तो देखो बेटा, the number of electrons and the protons in a conductor is same. मेरे पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन कंडक्टर में सेम होते हैं, और <clears throat> कंडक्टर में करंट अगर देखा जाए तो फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से होता है। इसका मतलब क्या है, जितने प्रोटॉन या फिर जितना पॉजिटिव चार्ज है उतना ही नेगेटिव चार्ज मेरे पास होता है। इसीलिए net charge on current carrying conductor is always zero. Net charge on current carrying conductor is always zero. जितने इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे उतने ही मेरे पास प्रोटॉन भी होते हैं। एक चीज हमेशा याद रखना, इसीलिए charge on a current carrying conductor is always zero. किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर के ऊपर चार्ज हमेशा जीरो होता है। अच्छी तरह से समझ लेना दो चीजें, direction of current that is conventional direction, हम 99% कन्वेंशनल डायरेक्शन ही यूज करेंगे जब तक मुझे मेंशन किया नहीं जाता कि इलेक्ट्रॉन फ्लो कंसीडर करना है, ओके, और the direction of electron flow consider करना है। नेक्स्ट <clears throat> आगे बढ़ते, अब देखना अलग-अलग करंट कैरियर्स के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सेमीकंडक्टर में ये हमने चीजें देखी थी कि चार्ज कैरियर्स क्या होता है, तो यहाँ पे सिर्फ नाम चेंज हो रहा है, करंट कैरियर्स। तो देखो बेटा, the charge particle whose flow in a definite direction constitute the electric current are called the current carriers. Current carrier का मतलब क्या होता है बेटा, जो भी चार्ज पार्टिकल है जो फ्लो करने की कोशिश कर रहा है एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में, जिसके वजह से करंट आ रहा है, जिसके वजह से करंट आ रहा है, तो उसे कहा जाता है यहाँ पे करंट कैरियर्स। तो अलग-अलग एग्जाम्पल समझने की कोशिश करते हैं, solid, liquid, gases, then semiconductors. तो सॉलिड में देखना करंट कैरियर्स कौन है या फिर चार्ज कैरियर्स कौन है, तो बेटा फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन की वजह से मुझे करंट मिलता है। लिक्विड में देखा जाए, लिक्विड में देखा जाए तो बेटा पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयंस की वजह से मुझे यहाँ पे करंट मिलता है। गैसेस में देखा जाए तो देखो बेटा गैसेस में भी फिर से वही होगा, positive ions and free electrons की वजह से गैसेस में भी करंट फ्लो होता है। लेकिन सेमीकंडक्टर में हमने देखा था बेटा, सेमीकंडक्टर में देखा था करंट कंडक्शन जो हो रहा है वो होल्स की वजह से भी हो रहा है एंड फ्री इलेक्ट्रॉन्स की वजह से भी हो रहा है। तो ये सारी चीजें क्या है, तो ये सारी चीजें बेटा मेरी करंट कैरियर्स। तो आप लोगों को ये याद रखना है, सॉलिड में फ्री इलेक्ट्रॉन्स, लिक्विड में positive and negative ions, gases में देखा जाए तो positive ions and free electrons. अच्छी तरह से देखना, यहाँ पे पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन नहीं लिखा, positive ions and free electrons लिखा है, तो मतलब अलग चीज होती है वो। देन सेमीकंडक्टर्स, सेमीकंडक्टर्स में देखा जाए तो holes, that is vacancy of electron and free electrons, जिसके वजह से करंट मेरा फ्लो हो रहा है या फिर करंट मेरा मुझे मिलने वाला है। आगे बढ़ते हैं, अब हम थोड़ा सा बात करते हैं करंट डेंसिटी के बारे में। तो बेटा करंट डेंसिटी क्या है, तो समझ लेना, करंट डेंसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है वेक्टर क्वांटिटी। देखना करंट डेंसिटी को हम किस तरह से डिफाइन करने वाले हैं। अब वेक्टर हैविंग मैग्नीट्यूड, एक वेक्टर है बेटा मेरे पास जिसका मैग्नीट्यूड कितना है, equal to current per unit area, equal to current per unit area. तो मतलब मुझे कुछ इस तरह से मिलने वाला है, मैं यहां पे लिख देता हूं J is equal to I divided by A, J is equal to I divided by A. तो ये होता है मेरा करंट डेंसिटी। ये क्या होता है बेटा, मेरा करंट डेंसिटी होता है और ये एक वेक्टर है। तो देखना इसका जो एरिया रहेगा ना, या फिर इसका जो भी डायरेक्शन रहेगा, सॉरी इसका जो भी डायरेक्शन रहेगा, ये डायरेक्शन ऐसे एरिया वेक्टर के डायरेक्शन में रहेगा। That area vector is normal to the direction of charge flow. Charge flow जिस डायरेक्शन में हो रहा है उसी डायरेक्शन में अगर एरिया वेक्टर हो या फिर उस डायरेक्शन का एरिया वेक्टर मुझे यहां पे कंसीडर करना होता है। तो यहां पे देख सकते हो चार्ज मेरा इस डायरेक्शन में फ्लो करने की कोशिश कर रहा है। अगर मैं यहां पे ये एरिया लेने वाला हूं तो देखो बेटा, हम यहाँ पे एक छोटा एरिया कंसीडर करने की कोशिश कर रहे हैं, ये छोटा वाला एरिया कुछ इस तरह से। तो ये जो छोटा एरिया है इसका डायरेक्शन कहाँ पे है, इसका डायरेक्शन नॉर्मली रहेगा, इसको परपेंडिकुलर रहेगा, नॉर्मल रहेगा। और इसी डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में ये एरिया वेक्टर है उसी डायरेक्शन में मुझे करंट डेंसिटी का डायरेक्शन मिलने वाला है। एक चीज हमेशा याद रखना, अगर करंट डेंसिटी का डायरेक्शन फाइंड आउट करना है तो मुझे एरिया वेक्टर का डायरेक्शन फाइंड आउट करना है, और एरिया वेक्टर का मुझे ऐसा कंपोनेंट लेना है जो कि component in the direction of the flow of charge रहेगा। एरिया वेक्टर का ऐसा कंपोनेंट लेना है जो कि हमेशा in the direction of flow of charge रहेगा। ये थोड़ा सा ठंडे दिमाग से समझने की कोशिश करना। एरिया वेक्टर का डायरेक्शन कौन सा वाला डायरेक्शन लेना है, ऐसा डायरेक्शन लेना है जो कि चार्ज फ्लो के डायरेक्शन में रहेगा। तो देखो मैथमेटिकली देखा जाए, वेक्टर के फॉर्म में देखा जाए तो मैं इसे कुछ इस तरह से लिख सकता हूं। इस एरिया वेक्टर का डायरेक्शन होगा बेटा, तो ये वेक्टर क्वांटिटी बन जाएगी J vector is equal to I by A into N cap. N cap क्या है, व्हाट इज एन कैप? यहां पे एन कैप देखना, ये डायरेक्शन ऑफ एरिया वेक्टर है, ये डायरेक्शन ऑफ एरिया वेक्टर है। तो करंट डेंसिटी का सिंपल सा डेफिनेशन क्या है, current per unit area. Current density मतलब क्या, current per unit area is called as a current density. इसका डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में चार्ज फ्लो है उस डायरेक्शन में मुझे एरिया वेक्टर लेना होता है, तो उस डायरेक्शन में मुझे करंट डेंसिटी भी यहां पे मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं, सपोज करना जो भी मेरा क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो अगर <clears throat> नॉर्मल नहीं होता, करंट के साथ अगर वो नॉर्मल नहीं होता तो हम क्या, कौन सा वाला डायरेक्शन यहां पे लेते हैं। तो देखना प्रीवियस डायग्राम मेरा कुछ इस तरह से था, ये प्रीवियस डायग्राम था अपना, इस डायरेक्शन में करंट था, हमने इस डायरेक्शन में एरिया वेक्टर का भी एरिया वेक्टर था अपना, ओके। लेकिन अब इस पर्टिकुलर डायग्राम में क्या हो रहा है, तो इस पर्टिकुलर डायग्राम में ये जो एरिया है ना कुछ इस तरह से। तो देखो बेटा एरिया वेक्टर किस तरह से होगा, तो एरिया वेक्टर हमेशा नॉर्मल होता है, परपेंडिकुलर होता है जिस प्लेन में वो रहेगा। तो यहां पे देखना ये एरिया वेक्टर का डायरेक्शन है, लेकिन अब ये डायरेक्शन मेरे किसी काम का है नहीं, तो मुझे यहां पे एक एंगल कंसीडर करना पड़ेगा। ये जो एंगल रहेगा आप लोग देख सकते हो, ये एक एंगल यहां पे बन रहा है थीटा। तो ये जो एरिया वेक्टर है, इस एरिया वेक्टर के दो टुकड़े होने वाले हैं। एक रहेगा horizontal component D A cos theta और दूसरा रहेगा बेटा vertical component that is d A sine theta. तो मुझे इस एरिया का या फिर इस एरिया वेक्टर का ऐसा कंपोनेंट लेना है जो कि in the direction of current रहेगा। करंट फ्लो जिस डायरेक्शन में होगा उस डायरेक्शन में इस एरिया वेक्टर का मुझे कंपोनेंट लेना है। तो इसीलिए हम यहाँ पे लेने वाले हैं बेटा d A cos theta. D A cos theta मतलब अपना जो भी फॉर्मूला है, यहाँ पे जो भी फॉर्मूला है वो मॉडिफाई हो जाएगा कुछ इस तरह से, that is dj is equal to I divided by dA cos theta into n cap, dA cos theta into n cap. तो ये कुछ इस तरह से मुझे वेक्टर मिलेगा, जिस डायरेक्शन में dA cos theta है उस डायरेक्शन में ही मुझे इसे लेना पड़ेगा। ओके, चलो ये n cap हटा देता हूं, ये, ये चीज भी मैं यहाँ से हटा देता हूं, सिर्फ याद रखना। अब मैं यहाँ से करंट को भी निकाल सकता हूं, अब मैं यहाँ से करंट को भी <clears throat> निकाल सकता हूं। तो ये J बनेगा बेटा, डीजे लिखा है मैंने, J is equal to I divided by D A cos theta. तो देखो अगर मैं डी ए कॉस थीटा को इस साइड लेके चला जाऊँ तो मुझे मिलेगा ये D A cos theta into J, D A cos theta into J. तो टोटल करंट अगर मुझे निकालना है तो मुझे इसे इंटीग्रेट करना पड़ेगा, प्लस ये क्या है बेटा, तो ये डॉट प्रोडक्ट है, तो ये डॉट प्रोडक्ट रहेगा जे डॉट डी ए, कुछ इस तरह से बनेगा, और मुझे इसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा तब जाके मुझे टोटल करंट मिलेगा। मुझे इसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा तब जाके बेटा मुझे टोटल करंट मिलेगा। इतना डिटेल में हमें है नहीं, लेकिन अगर आप कुछ अलग-अलग वेरियस बुक्स यूज कर रहे हो यहाँ पे न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए या फिर एमसीक्यू प्रैक्टिस करने के लिए, तब जाके मुझे ये वाली चीज वहाँ पे यूज करना पड़ेगा। ओके, तो ये कुछ चीजें हैं रिगार्डिंग द करंट डेंसिटी। सिर्फ इतना चीज याद रखना, current density J is equal to I by A, that is current per unit area. इतना तक ही सीमित है अपने टेक्स्ट बुक में, ये थोड़ा सा आगे वाला मैं पढ़ा रहा हूँ, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएँगे, लेकिन हम उसे टच करके आने वाले हैं सिर्फ। Now the unit and dimensions. तो चलो बेटा हम यहाँ पे इसका यूनिट भी निकाल सकते हैं। करंट रहेगा एम्पियर में, करंट रहेगा बेटा मेरा एम्पियर में, एरिया रहेगा बेटा मीटर में। तो ये बन जाएगा एम्पियर मीटर स्क्वायर, ये बन जाएगा बेटा मेरा एम्पियर मीटर स्क्वायर। तो इसका यूनिट आ रहा है ampere per metre square. Dimensions इसके बन जाएँगे बेटा M zero L raise to minus two T zero A raise to one, T zero A raise to one. तो कुछ इस तरह से इसके डायमेंशंस भी मुझे मिलने वाले हैं।
आगे बढ़ते हैं। अब कुछ चीजें यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। कौन सी कौन सी चीजें? तो बेटा ड्रिफ्ट स्पीड या फिर drift velocity. तो सबसे पहले डेफिनेशन देखना, डेफिनेशन क्या है यहाँ पे drift velocity का? It is the average uniform velocity acquired by the free electrons. Okay, ये क्या है? Average uniform velocity acquired by free electrons inside a metal by the application of an external electric field which is responsible for current through it, which is responsible for current through it. तो उसे कहा जाता है बेटा drift velocity, उसे कहा जाता है drift velocity. समझ लेना, before applying the electric field. तो देखना बेटा, सपोज करना कि एक कंडक्टर है, कॉपर कंडक्टर कंसीडर करना, और यहाँ पे आप लोग एक क्रॉस सेक्शन देख सकते हो। यहाँ पे क्या कर सकते हो, क्रॉस सेक्शन देख सकते हो। अब ये जो फर्स्ट डायग्राम है, ये फर्स्ट डायग्राम मैं यहाँ पे बोलने वाला हूँ before applying external electric field, before applying electric field. तो बिफोर अप्लाइंग इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ये जो इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं, ओके, इनका मोशन देखना बेटा, यहाँ पे ये पूरा का पूरा रैंडम मोशन है। हर एक इलेक्ट्रॉन के पास क्या है, हर एक इलेक्ट्रॉन के पास रैंडम मोशन है। हर एक इलेक्ट्रॉन के पास बेटा मेरा क्या है, तो वो है रैंडम मोशन। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे नेट मोशन सब इलेक्ट्रॉन का मिला के motion, net motion find out करने की कोशिश करूँ, नेट मोशन देखो बेटा रैंडम मोशन है, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ for of each electron, of each electron before applying the electric field. अब देखना, अगर हर एक का मैं रैंडम मोशन कंसीडर कर रहा हूँ और सबका मैं कंबाइन करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो मुझे मिल जाएगा यहाँ पे नेट मोशन। तो मुझे क्या फाइंड आउट करना है, net motion of all, all electrons. तो बेटा नेट मोशन इनका जीरो हो जाएगा। नेट मोशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स मेरे रैंडम मोशन में, सबका मोशन मैं कंबाइन करने की कोशिश करूँ, एट द एंड मुझे क्या मिलेगा यहाँ पे, नेट मोशन इनका जीरो हो जाएगा। ओके, अब देखो मैं जैसे ही एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करता हूँ, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगा बेटा ये E, electric field, electric field मैंने इस डायरेक्शन में अप्लाई की है। तो यहाँ पे देखना फिर से इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे ही अप्लाई करता हूँ, आफ्टर अप्लाइंग इलेक्ट्रिक फील्ड, तो ये वाला स्टेटमेंट हमेशा याद रखना, after applying इलेक्ट्रिक फील्ड, अभी भी इलेक्ट्रॉन के पास अभी भी इलेक्ट्रॉन के पास रैंडम मोशन ही है। अभी भी मेरे इलेक्ट्रॉन के पास क्या है बेटा? रैंडम मोशन है। ओके, इलेक्ट्रॉन के पास क्या है? रैंडम मोशन है, लेकिन अब वो ड्रिफ्ट करने वाले हैं। ड्रिफ्ट करने वाले हैं मतलब खिसकने वाले हैं बेटा। वो क्या करने वाले हैं? खिसकने वाले हैं। जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड लग रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में वो खिसकने वाले हैं। ड्रिफ्ट, ड्रिफ्ट म्हणजे काय तर घसरणे। इन शॉर्ट यहां पे समझ लेना क्या होता है। सपोज करना कि रैंडम मोशन में किसी एक इलेक्ट्रॉन का यहां पे समझने की कोशिश कर रहा हूं before applying the electric field. तो ये यहां पे गया, यहां पे गया, टकराया, फिर वापस आया, टकराया, यहां पे गया, यहां पे गया। Okay, actually at the end देखा जाए, एक्चुअली एट द एंड देखा जाए तो ये इलेक्ट्रॉन वापस उसी की जगह पे आने वाला है। इसीलिए हमने यहां पे लिखा है कि नेट मोशन, अगर मैं सभी इलेक्ट्रॉन का नेट मोशन कंसीडर करने की कोशिश करूं तो नेट मोशन उसका जीरो होता है। लेकिन मैं जैसे ही, जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करने वाला हूं इस डायरेक्शन में, जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड में अप्लाई करूंगा लेफ्ट डायरेक्शन में, अब इसका मोशन देखना किस तरह से चेंज होने वाला है। तो ये इलेक्ट्रॉन निकला, यहां पे टकराया, फिर से कुछ चीजें ऐसी हो जाएंगी, लेकिन देखा जाए तो अब वो दूसरे जगह पे आके रुकने वाला है। देखा जाए तो अब ये दूसरे जगह पे आके रुकने वाला है। तो यहां पे देखना, यहां पे देखना, इनिशियल, इनिशियल वो यहां पे था, ये फाइनल है बेटा, ये इनिशियल है, ये फाइनल है, समझ लेना अच्छी तरह से। जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड लगा है वो उसके अपोजिट डायरेक्शन में खिसकने वाला है। रैंडम मोशन उनके पास रहेगा, रैंडम मोशन उनके पास रहेगा, लेकिन मैं जब नेट मोशन के बारे में बात करता हूं, before applying the electric field, after applying the electric field, तो बेटा यहां पे थोड़ा सा चेंज होने वाला है। क्या चेंज होने वाला है? Before applying the electric field net motion zero है, लेकिन after applying the electric field there is a net motion. Initial point यहां पे है, फाइनल पॉइंट यहां पे है बेटा, मतलब ये कुछ यहां से यहां तक डिस्प्लेस हो चुका है, मतलब इनिशियल से फाइनल पोजीशन की तरफ वो खिसका है। अब वो क्या हुआ है बेटा? खिसका है, और इसी को कहा जाता है ड्रिफ्टिंग, इसी को कहा जाता है बेटा ड्रिफ्टिंग। समझ लेना अच्छी तरह से, यही मोशन होगा मेरा ड्रिफ्ट मोशन, या फिर ये इसी की वजह से मुझे मिलने वाला है drift velocity. कॉन्सेप्ट को सबसे पहले समझना, कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Okay, before applying the electric field, after applying the electric field क्या हो रहा है? तो before applying the electric field net motion electron का जीरो है, after applying the electric field net motion zero नहीं है, क्योंकि वो इनिशियल से फाइनल पोजीशन तक जा चुका है। और इसका डायरेक्शन, वो डिस्प्लेस होने का डायरेक्शन क्या होता है बेटा? In the opposite direction of the applied electric field.
अब हम यहाँ पे थोड़ा सा डेरिवेशन करने की कोशिश करते हैं, रिलेशन हम ऑब्टेन करने की कोशिश करते हैं करंट में और drift velocity में क्या रिलेशन है। तो कुछ चीजें सबसे पहले हम यहाँ पे डिफाइन कर लेते हैं। मैं यहाँ पे मान रहा हूं number of electrons per unit volume, per unit volume. तो ये भी एक चीज समझ लेना। तो ये क्या होता है, N is equal to capital N divided by V। तो ये कुछ इस तरह से मैं लिख, लिखने वाला हूं। तो ये क्या है बेटा, तो ये चार्ज डेंसिटी कहा जाता है, इसे कहा जाता है बेटा charge density. Number of electrons per unit volume. मैं कुछ और चीजें भी डिफाइन कर लेता हूं। Area of cross section, area of cross section, area of cross section, ठीक है। उसके बाद लेंथ ऑफ द कंडक्टर, मैं यहां पे मान के चलता हूं कि मैं इस लेंथ के ऊपर काम करने वाला हूं, length of conductor, length of conductor. अब मुझे drift velocity का एक्सप्रेशन फाइंड आउट करना है इन टर्म्स ऑफ करंट, लेकिन मुझे पता नहीं है बेटा, तो इसे करें किस तरह से, ये डेरिवेशन हम करें किस तरह से, ये आपके एग्जाम में तो 100% आएगा। तो मुझे एक चीज पता है, क्या पता है, तो मुझे करंट का फॉर्मूला पता है, हमने अभी सीखा था करंट का formula, current I is equal to Q divided by T, I is equal to Q divided by T. तो देखो बेटा, I निकालने के लिए मुझे Q पता होना चाहिए, मुझे T पता होना चाहिए। तो मेरा टारगेट इस डेरिवेशन में क्या रहेगा, सबसे पहले मैं Q को फाइंड आउट करने की कोशिश करूंगा, उसके बाद मैं टाइम को फाइंड आउट करने की कोशिश करूंगा। अगर मुझे Q को फाइंड आउट करना है तो अब थोड़ा सा डायग्राम की तरफ जाना पड़ेगा। तो यहां पे देखना, हमने इस कंडक्टर का एक सेक्शन कंसीडर किया है जिसका लेंथ है बेटा L, एक सेक्शन कंसीडर किया है जिसका लेंथ है L। मुझे यहां पे चार्ज डेंसिटी पता है, ओके, चार्ज कैरियर की डेंसिटी पता है जो कि है स्मॉल एन। तो इसका मतलब क्या है, हर एक यूनिट वॉल्यूम के ऊपर, ओके, मेरे पास n number of charges present है। मतलब तो मुझे यहां पे करना क्या है, तो मुझे यहां पे वॉल्यूम फाइंड आउट करना है। तो मेरा टारगेट यहां पे ये रहेगा, अगर मुझे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मिले, अगर मुझे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मिले तो मुझे बेटा टोटल चार्ज मिल जाएगा। बाकी क्या है बेटा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मिल गया तो मैं, अ, फंडामेंटल, अ, चार्ज से उसे मल्टीप्लाई करके टोटल चार्ज यहां पे फाइंड आउट कर सकता हूं। तो number of electrons present in the length L, okay, या फिर इनके वजह से जो भी वॉल्यूम आएगा, आप देखना मुझे number of electrons find out करना है तो मुझे चार्ज डेंसिटी पता है, ये मुझे नोन वैल्यू है। देखना बेटा यहां पे ये क्या है, नोन वैल्यू है, ये पता होता है मुझे, ये क्या है, नोन वैल्यू है। वॉल्यूम मैं निकाल सकता हूं, वॉल्यूम मैं निकाल सकता हूं क्योंकि मैंने area of cross section consider किया है और लेंथ भी कंसीडर की है। तो total number of electrons present in the volume, total number of electrons, Total number of electrons present in a volume. तो जो भी हम यहाँ पे वॉल्यूम कंसीडर करने वाले हैं उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स है, total number of electrons present, तो कितना बन जाएगा बेटा, वो बन जाएगा n is equal to small n into V, n is equal to small n into V। ठीक है, तो देखो बेटा मेरे पास n है, वॉल्यूम कितना है, एरिया इंटू लेंथ वाला वॉल्यूम है, एरिया इंटू लेंथ वाला वॉल्यूम रहेगा मेरे पास, एरिया इंटू लेंथ वाला वॉल्यूम यहाँ पे रहेगा। अच्छी तरह से समझना मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूं। मुझे यहाँ पे चार्ज फाइंड आउट करना है। क्यों फाइंड आउट करना है? चार्ज कब मिलेगा? चार्ज कब मिलेगा? जब मुझे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने प्रेजेंट है वो मिल जाएँगे। लेकिन ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कहाँ पे फाइंड आउट करने हैं बेटा? गिवन वॉल्यूम में हमने जो भी क्रॉस सेक्शन कंसीडर किया है, जो भी हमने लेंथ कंसीडर की है, जो भी हमने ये क्रॉस सेक्शन और ये जो लेंथ कंसीडर किया है ना बेटा, यहाँ पे इस पर्टिकुलर वॉल्यूम में, इस पर्टिकुलर वॉल्यूम में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, अगर ये चीज मुझे मिल गई तो मैं यहाँ पे टोटल चार्ज अच्छी तरह से निकाल सकता हूँ। तो हमने तो यहाँ पे अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकाल लिए हैं। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने मिले मुझे, तो मुझे मिले small n into V. Small n मुझे पता है, ये चार्ज डेंसिटी होती है वो मुझे पता है बेटा। चलो तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मिल गए। नेक्स्ट टोटल चार्ज मैं अब निकाल सकता हूँ। देयरफॉर टोटल चार्ज, टोटल चार्ज मैं निकाल सकता हूँ। टोटल चार्ज क्वांटाइजेशन वाला याद करना बेटा, क्वांटाइजेशन हमने सीखा था इलेक्ट्रोस्टैटिक में, हम उसी का यूज करेंगे। Total charge Q is equal to N into E हो जाएगा बेटा। Total charge Q is equal to N into E, तो ये बन जाएगा बेटा N A L into E, N A into L into E. ये कुछ इस तरह से मुझे टोटल चार्ज मिल जाएगा। तो देखो बेटा फर्स्ट स्टेप तो हो गई अपनी, ये तो थी अपनी फर्स्ट स्टेप। अब हम थोड़ा सा सेकंड स्टेप की तरफ चलते हैं। मुझे यहाँ पे टाइम निकालना है, मुझे यहाँ पे टाइम निकालना है। तो टाइम के लिए फिर से मैं डायग्राम की तरफ जाऊँगा, डायग्राम से ही समझने की कोशिश करते हैं। करंट इस डायरेक्शन में है, इलेक्ट्रॉन के पास ऑलरेडी एक drift velocity है। तो ये जो drift velocity का ऑर्डर होता है ना बेटा, टेन टू द पावर, ये बहुत कुछ इस तरह से रहेगा, ten to the power four, sorry ten to the power plus four metre per second के आसपास इसका वैल्यू होता है। तो चलो, तो इसके बारे में थोड़ा सा बाद में हम डिस्कस करेंगे। अभी यहाँ पे समझना कि इलेक्ट्रॉन, ये जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन मेरा इस डायरेक्शन में चलने की कोशिश कर रहा है, मतलब उसके पास drift velocity है, उसके पास एक वेलोसिटी है। अब ये लेंथ, इस लेंथ के ऊपर चलने की कोशिश कर रहा है बेटा। अब ये क्या कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉन मेरा इस लेंथ के ऊपर चलने की कोशिश कर रहा है। तो मैं क्या मैं निकाल सकता हूँ, time required to cross this length with velocity VD.
ये जो टाइम यहाँ पे दिखाई दे रहा है आप लोगों को, ये जो टाइम जो हम यहाँ पे सेकंड स्टेप इसको कंसीडर कर रहे हैं, तो ये क्या है बेटा, time required to cross the length L. ये क्या है, तो ये है बेटा time required to cross the length L, the length L, time required to cross the length L, sorry ये कैपिटल एल है, तो ये टाइम टी है, ये क्या है बेटा, टाइम टी है। ओके, तो ये मुझे निकालना है। तो देखो सिंपल वाला फंडा है, speed is equal to distance divided by time, speed is equal to distance divided by time. Distance कितना है बेटा, वो एल है। स्पीड कितनी है मेरे पास, स्पीड है मेरे पास drift velocity, वीडी स्पीड है, तो मुझे टी मिल जाएगा। टी किस तरह से मिल जाएगा, टी मुझे मिल जाएगा बेटा L divided by VD, T मुझे मिल जाएगा एल डिवाइडेड बाय वीडी। तो देखो बेटा मुझे यहाँ पे टोटल चार्ज मिला, मुझे टाइम भी मिला, अगर ये दो चीजें मुझे मिलती है तो अब मैं आगे डेरिवेशन कर सकता हूँ, सारी चीजें लिख सकता हूँ। Therefore current I is equal to, current I is equal to Q की वैल्यू आ गई है अपने पास N A L into E divided by time कितना है मेरे पास, टाइम है मेरे पास L divided by V D, time कितना है मेरे पास L divided by V D. देखना अच्छी तरह से देखना यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इस एल ने एल को मार दिया है, वी डी बेटा मेरा उल्टी मार के पलटी ये ऊपर चला जाएगा, तो मुझे यहाँ पे आई की वैल्यू मिल जाएगी, I is equal to N A V D into E, I is equal to N A V D into E. तो कुछ इस तरह से एक्सप्रेशन मिलने वाला है। तो देखना बेटा ये रिलेशन है, this is the relation between the drift velocity and electric current. ये रिलेशन है drift velocity और ELECTRIC CURRENT के बीच में, समझ लेना अच्छी तरह से, स्टेप्स को समझो। फिर से एक बार इसे रिपीट करते हैं, फिर से इसे एक बार रिपीट करते हैं। तो देखना क्या है, क्या किया था हमने, तो ये वाला फॉर्मूला है I is equal to Q by T. मुझे क्या करना है, मुझे टोटल चार्ज Q निकालना है और टोटल टाइम T निकालना है, ठीक है। तो हमें क्या पता है बेटा, हमें पता है number of electrons per unit volume, number of electrons per unit volume, ये मुझे चीज पता है, ठीक है। तो small n is equal to capital N divided by V. तो मेरा टारगेट क्या है बेटा, तो मेरा टारगेट है मुझे टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मिलने चाहिए, that is small n into capital V. अब मेरे पास लेंथ पता है, मेरे पास एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है, तो इस वॉल्यूम को मैं लिख सकता हूँ एरिया इंटू लेंथ, इस वॉल्यूम को लिख सकता हूँ बेटा एरिया इंटू लेंथ। अब जैसे ही ये चीज मिली तो मैं यहाँ पे टोटल चार्ज निकाल सकता हूँ क्वांटाइजेशन का फंडा यूज करके। Total charge, total charge Q is equal to N into E होता है बेटा। एन कितना है मेरे पास, तो है वो small N A L into E, small ठीक, तो ये क्यों मिला? अब दूसरी चीज मुझे करना क्या था, मुझे टाइम निकालना था बेटा। तो टाइम के लिए मैंने क्या किया, टाइम के लिए speed is equal to distance divided by time, ये वाला फॉर्मूला लगा दिया। डिस्टेंस कितना है एल, स्पीड कितनी है उसके पास, स्पीड है उसके पास वीडी, स्पीड है उसके पास वीडी, तो दो चीजें मिल गई बेटा। तो मैं यहाँ पे सारी चीजें सब्स्टिट्यूट कर सकता हूं। तो मुझे कुछ इस तरह से मिल जाएगा, I is equal to N A L into E divided by L divided by V D, L divided by V D. तो देखना इस एल ने इस एल को मार दिया, वी डी ऊपर चला गया, I is equal to N A V D into E, I is equal to N A V D into E. So this is the expression for the current and the drift velocity. तो इन दोनों के बीच में ये रिलेशन है। अब देखो बेटा एक काम करते हैं, थोड़ा सा करंट डेंसिटी के ऊपर भी चलते हैं। क्या मैं करंट डेंसिटी को भी यहां से कुछ ऑब्टेन करने की कोशिश कर सकता हूं? तो यस, करंट डेंसिटी क्या होता है बेटा, J is equal to I by A. I की वैल्यू कितनी आई है, वो आई है N into A V D into E divided by A. तो ए ने ए को मार दिया तो मुझे करंट डेंसिटी मिल रहा है बेटा N V D into E, N V D into E. तो ये कुछ इस तरह से करंट डेंसिटी का भी एक्सप्रेशन मैं फाइंड आउट कर सकता हूं in terms of the drift velocity, in terms of the drift velocity. तो एक सिंपल डेरिवेशन है बेटा, अच्छी तरह से समझना, अच्छी तरह से समझना बेटा। अब दो एक दो मेरे पास डेफिनेशन है, ये थोड़ा सा टेक्स्ट बुक में आगे यूज किया गया है, लेकिन हम यहां पे समझने की कोशिश करते हैं। तो डेफिनेशन कौन सी कौन सी है, तो सबसे पहले है बेटा रिलैक्सेशन टाइम। नाउ ये क्या होता है, this is the time interval between the two successive collision. Okay, time interval between the two successive collision is called as relaxation time. Okay, इसे कहा जाता है रिलैक्सेशन टाइम और इसका सिंबल रहेगा टाउ। छतरी का डंडा उल्टा वाला, छतरी का डंडा उल्टा वाला, तो ये सिंबल रहेगा बेटा मेरा टाउ। तो इतना याद रखना, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बहुत बार एक मार्क का क्वेश्चन आपके इस कॉलेज के एग्जाम में पूछा जाएगा कि what is relaxation time, define the relaxation time, the time period between the two successive collision is called as a relaxation time. इतना ही मुझे लिखना है। अब दूसरी चीज है मोबिलिटी। मोबिलिटी म्यू से दिया जाता है। तो ये क्या है बेटा, तो drift velocity per unit electric field is called as electron mobility. Drift velocity per unit electric field is called as a mobility. तो ये वाला भी थोड़ा सा फॉर्मूला याद रखना, ये अपने टेक्स्ट बुक में है नहीं, ये अपने टेक्स्ट बुक में है नहीं, लेकिन लेकिन अगर आप सेमीकंडक्टर में जाओगे तो सेमीकंडक्टर में एक जगह पे टेक्स्ट बुक में हमें लिख के दिया है मोबिलिटी, इलेक्ट्रॉन मोबिलिटी, तो तब भी मुझे ये यूज करना होता है। तो ये सिर्फ ये याद रखना, mu is equal to V D by E. मुझे क्या करना है बेटा, mu is equal to V D by E, ये वाली चीज अच्छी तरह से याद रखनी। आगे बढ़ते हैं, next current density in terms of a velocity of charge, जो कि अभी हमने ऑब्टेन किया था। आ, तो देखो फिर से हम यहाँ पे ऑब्टेन करते हैं current density J is equal to I by A, J is equal to I by A, I की वैल्यू होती है N A V D into E divided by A. तो मुझे यहाँ पे करंट डेंसिटी मिल जाएगी बेटा, current density J is equal to N V D into E, N V D into E. So this is the expression for the current density in terms of velocity of the charge. तो drift velocity के टर्म्स में मैं करंट डेंसिटी लेके आ सकता हूं। अब दूसरा है यहाँ पे current density in terms of electric field, current density in terms of electric field, इसको हम थोड़ा सा अगले वाले स्लाइड में समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि आगे एक डेरिवेशन है, मुझे उसे भी यहाँ पे अच्छी तरह से समझना पड़ेगा। ठीक है, चलो तो देखते हैं बेटा कुछ न्यूमेरिकल यहाँ पे हम समझने की कोशिश करते हैं। अब metallic wire of diameter 0.02 metre contains, तो मुझे देखना बेटा डायमीटर दिया गया है, क्वेश्चन को अच्छी तरह से पढ़ना, डायमीटर दिया गया है तो बेटा अगर डायमीटर रहेगा तो मुझे रेडियस भी निकालनी पड़ेगी, तो रेडियस कितनी हो जाएगी, तो रेडियस बन जाएगी बेटा डायमीटर बाय 2, तो ये आ जाएगा 0.02 divided by 2 which is equal to 0.01 metre. ठीक है, तो लो एक चीज हमने कर ली। अब आगे क्या दिया गया है, 10 to the power 28 free electrons per cubic metre, तो मुझे यहाँ पे चार्ज डेंसिटी दी गई है, तो मुझे स्मॉल एन की वैल्यू दी गई है बेटा which is equal to 10 to the power 28 per metre cube, per metre cube. Find the drift velocity of free electron having the electric current of 100 amperes. तो मुझे आई दिया गया है यहाँ पे 100 एम्पियर, 100 एम्पियर करंट दिया गया है। ओके, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन भी यहाँ पे दिया गया है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen. तो फॉर्मूला क्या है बेटा, I is equal to N into A into V D into E. Direct formula based question है। ठीक है, सारी चीजें हम यहाँ पे उठा के रख देंगे। आप चलो एरिया को मैं यहाँ पे लिख देता हूं पाई आर स्क्वायर। एरिया क्या रहेगा बेटा, वो रहेगा pi R square V D into E. तो एन कितना है, ten to the power 28 pi R square, मतलब ये हो जाएगा 0.01 होल स्क्वायर मुझे निकालना है बेटा drift velocity. Charge on electron कितना दिया गया है, वो दिया गया है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen. और करंट कितना है मेरे पास, करंट है मेरे पास 100। करंट कितना है मेरे पास 100 है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पावर को समझने की कोशिश करते हैं। तो देखो बेटा ये 28 है, ये 19 है, तो ये माइनस हो जाएगा। तो मेरे पास कितना रहेगा, मेरे पास कितना रहेगा बेटा, कितना रहेगा, तो यहाँ पे रहेगा 9, तो ये बन जाएगा 100 is equal to ten to the power nine pi. अब देखो 0.01 को हम क्या लिख सकते हैं, हम उसको लिख सकते हैं 10 to the power minus two. 0.01 को क्या लिख सकते हैं बेटा, 10 to the power minus two. इसका स्क्वायर करेंगे, अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूँ तो ये कितना हो जाएगा बेटा, 10 to the power minus two उसका पावर टू, तो ये कितना बनेगा बेटा, 10 टू द पावर, देखो पावर का पावर है मतलब ये मल्टीप्लीकेशन होगा, तो ये बनेगा बेटा 10 to the power minus four. तो ये आ रहा है मेरे पास 10 to the power minus four और ये V D into one point six. ठीक है, तो फिर से देखना ये चार चला गया तो यहाँ पे पाँच रहा क्योंकि नाइन माइनस फोर फाइव बन जाएगा। अब क्या दिखेगा मुझे, तो ये देखो हंड्रेड मतलब ten to the power two, ten to the power five into pi into V D into one point six. ठीक है, तो फिर से हम यहाँ पे कैलकुलेशन कर सकते हैं। ये बनेगा बेटा कुछ इस तरह से ten to the power three. तो इसको इस साइड लेके आओ, अब सारी चीजें इस साइड लेके आओ बेटा, तो ये मुझे मिल जाएगा one divided by one point six into pi, ये आ जाएगा ten to the power plus three. ये ऊपर चल जाएगा तो ये बन जाएगा बेटा, चलो वन डिवाइडेड बाय 1.6 को लिख सकता हूँ मैं ten divided by sixteen into pi, ten divided by sixteen into pi, ये बन जाएगा ten to the power minus three. तो ये कितना होगा, ये बन जाएगा five by eight. Okay, five by eight. अब थोड़ा सा समझ लेते हैं, कैलकुलेशन है बेटा, सारे स्टेप्स कर रहा हूँ, अच्छी तरह से देखना। एट इंटू पाई वो बन जाएगा eight into three point one four, तो ये बन जाएगा twenty five point one two, ये बन जाएगा twenty five point one two. तो twenty five point one two को मैं यहाँ पे अप्रोक्सीमेट लेने वाला हूँ। अप्रोक्सीमेट देखना कुछ इस तरह से ले लूँगा। तो V D is equal to five divided by twenty five into ten to the power minus three, तो ये बनेगा वन बाय फाइव, ये बनेगा बेटा zero point two into ten to the power minus three, zero point two into ten to the power minus three. तो ये मुझे आंसर मिल जाएगा two into ten to the power minus four metre per second. तो ये आ जाएगा drift velocity, ये आ जाएगा बेटा मेरा drift velocity. तो देखो अप्रोक्सीमेट मैंने लास्ट स्टेप में किया है, आप लोग ये लॉग टेबल का यूज करके भी कर सकते हो। सिंपल वाला क्वेश्चन था, आगे बढ़ते। A copper wire of radius 0.6 millimeter Carries a current of 1 ampere. Assuming the current to be uniform distributed over a cross sectional area, find the magnitude of current density. तो देखो बेटा करंट डेंसिटी पूछा गया है, तो फॉर्मूला क्या होता है? J is equal to I by A. Current दिया गया है, रेडियस दी गई है। रेडियस कितनी दी गई है बेटा? तो वो दी गई है 0.6 मिलीमीटर। तो इसको क्या लिख सकते हैं हम? 0.6 point six into ten to the power minus three metre. इसी को मैं लिख सकता हूं बेटा six into ten to the power minus four metre. समझ लेना, कैलकुलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मैं एरिया निकाल सकता हूं। Area is equal to pi r square, area is equal to pi r square, r six into ten to the power minus four उसका स्क्वायर, तो ये बन जाएगा बेटा pi into thirty six into ten to the power minus eight. Pi को मैं लिख सकता हूं बेटा twenty two by seven into thirty six into ten to the power minus eight. तो चलो फिर से मैं अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन करने की कोशिश करता हूं, तो ये बन जाएगा बेटा कुछ इस तरह से, ये बन जाएगा कुछ इस तरह से। मैं अप्रोक्सीमेट कर रहा हूं। आप बहुत बार लिखते हो कि सर कैलकुलेशन करके दिखाओ बेटा, तो मैं आप लोगों को अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन करके दिखा रहा हूं। एग्जैक्ट कैलकुलेशन या तो आप लोगों को कैलकुलेटर यूज करना पड़ेगा या फिर आप लोग लॉग टेबल यूज कर सकते हो। कैलकुलेटर तो हमें अलाउड है नहीं, तो आप लोगों को लॉग टेबल ही यूज करना पड़ेगा। तो ये कितना बनेगा बेटा? तो ये बन जाएगा 110, ये बन जाएगा बेटा 110 into ten to the power minus eight metre square. तो चलो सारे वैल्यूज है, करंट कितना है 1 एम्पियर, ये कितना है बेटा 110 into ten to the power minus eight, ये ऊपर चला गया, ये कितना हुआ ten to the power plus eight divided by one ten. तो एक काम कर लेता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं इलेवन इंटू टेन, तो ये एक्चुअल देखा जाए तो ये सेवन बना, तो one divided by eleven into ten to the power seven, तो ये बनेगा जीरो पॉइंट, तो ये कितना आएगा one divided by eleven, zero point nine nine into ten to the power seven ampere per metre square. अगर कहीं पे कैलकुलेशन में एरर कर दो तो बिंदास बेटा कमेंट सेक्शन में बोल देना, कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो ये कुछ क्वेश्चन थे। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं। अब हम थोड़ा सा बात करेंगे Ohm's law के बारे में। तो जैसे ही हम यहां पे क्वेश्चन करते हैं व्हाट इज Ohm's law, तो आप लोगों का आंसर आ जाता है V is directly proportional to I। तो बेटा ये चीज है नहीं, ये गलत है। जब ओहम ये एक्सपेरिमेंट कर रहा था तब उसे एक चीज समझ में आई थी, वो वैरी क्या कर रहा था तब, वो वैरी कर रहा था potential difference, that is voltage. Voltage vary कर रहा था, मतलब वोल्टेज उसे पता था बेटा। जैसे वो वोल्टेज को वैरी कर रहा था उसके हिसाब से करंट वैरी हो रहा था। तो Ohm's law क्या कहता है, Current is directly proportional to the potential difference. Current flowing through the conductor, current flowing through the conductor is directly proportional to the potential difference across its two ends. तो देखो बेटा, कंडक्टर को, चलो ये कंडक्टर है, यहाँ पे हमने पोटेंशियल लगा दिया है, तो ये पोटेंशियल डिफरेंस है। ये जो हम पोटेंशियल यहाँ पे लगा रहे हैं ये ए और बी के अक्रॉस आने वाला है। इसको जैसे ही मैं वैरी करता हूं उसके हिसाब से यहाँ पे जो भी करंट फ्लो हो रहा है ना वो मेरा चेंज हो रहा है। तो Ohm's law का एग्जैक्ट मैथमेटिकल एक्सप्रेशन होता है बेटा, I is directly proportional to V, V is directly proportional to I नहीं, I is directly proportional to V। ये स्टेटमेंट है, अच्छी तरह से समझ लेना। चलो अब देखो हम यहाँ पे मैथमेटिक्स का यूज कर सकते हैं, जो हम करते थे हम मैथमेटिक्स का यूज कर सकते हैं। मैं इसको लिख सकता हूं बेटा V is directly proportional to I, mathematically कोई प्रॉब्लम है नहीं। Proportionality constant, proportionality constant V is equal to R into I. ये जो कांस्टेंट होता है ना इसे कहा जाता है बेटा resistance. ये कांस्टेंट जो होता है ना इसे कहा जाता है बेटा resistance. हमेशा एक चीज याद रखना, तो V is equal to I R, V is equal to I R. लेकिन <clears throat> Ohm's law क्या कहता है? I is directly proportional to V, V is directly proportional to I नहीं। लेकिन हम यहां पे मैथमेटिकली लिख सकते हैं, I can write down this expression mathematically. Mathematically मैं इसको कुछ इस तरह से लिख सकता हूं। प्रैक्टिकली देखा जाए तो I is directly proportional to V होता है। ओके, तो ये होता है बेटा मेरा Ohm's law, V is equal to R into I. आगे बढ़ते हैं। Now what are the limitations of the Ohm's law? तो देखना Ohm's law जो है, Ohm's law जो है ये कोई यूनिवर्सल लॉ नहीं है। अब इसका मतलब क्या है? हमने इसके पहले दो लॉस देखे, एक देखा था कूलम्स लॉ, दूसरा देखा था बेटा law of gravitation. Law of gravitation, चलो इसका तो नाम ही था universal law of gravitation, universal law of gravitation. तो <clears throat> ये जो दोनों चीजें हैं ना, ये जो दोनों चीजें हैं या फिर ये जो दो लॉज है मेरे पास वो यूनिवर्सल है। इसका मतलब क्या है? अगर मैं ये जो एक्सपेरिमेंट इनके बारे में यहाँ पे अर्थ पे करने की कोशिश कर रहा हूं, यही एक्सपेरिमेंट मैं अगर मार्स पे जाके करूं तो मुझे वहां पे भी सेम रिजल्ट मिलेगा जैसे रिजल्ट यहां पे मिल रहे थे। ओके, जैसे रिजल्ट मुझे अर्थ के सरफेस के ऊपर मिल रहे थे वैसे ही रिजल्ट मुझे मार्स के सरफेस पे भी मिलेंगे।
तो यूनिवर्सल लॉ का मतलब क्या है बेटा? यूनिवर्स में आप कहीं पे भी जाओ तो ये लॉ जिस तरह से अर्थ के ऊपर बिहेव कर रहे हैं उसी तरह से वो वहाँ पे भी बिहेव करेंगे, इसीलिए इसे कहा जाता है यूनिवर्सल लॉ। ठीक, अब ये Ohm's law यूनिवर्सल लॉ क्यों नहीं है? तो देखो बेटा, कुछ चीजें समझ लेते हैं, तो हम यहाँ पे ग्राफ भी निकाल लेते हैं। तो ये जो Ohm's law का है, ये ग्राफ देखना, आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, that is current voltage. So एक ग्राफ मुझे मिलेगा, एक लाइन मुझे मिलेगी, वो कुछ इस तरह से, line passing through the origin. तो ये आइडियल कंडक्टर के लिए है। ये क्या है बेटा? आइडियल कंडक्टर के लिए। Ohm's law सिर्फ और सिर्फ conductors के लिए यूज किया जाएगा। Ohm's law सिर्फ और सिर्फ conductors के लिए यूज किया जाएगा। अब प्रैक्टिकल या फिर गुड कंडक्टर देखा जाए तो गुड कंडक्टर के लिए ग्राफ कुछ एक्चुअल में इस तरह से मिलेगा। ओके, गुड कंडक्टर के लिए देखा जाए, ये गुड कंडक्टर या फिर प्रैक्टिकल कंडक्टर, मतलब एक <clears throat> सर्टन लेवल तक ही मुझे यहाँ पे स्ट्रेट लाइन मिलेगा, मतलब और करंट और वोल्टेज में एक सर्टन लेवल तक ही, मान के चलना कि यहाँ तक ही मिलेगा। अब जैसे ही इससे ज्यादा वोल्टेज हो रहा है तो करंट मेरा डायरेक्टली वैरी नहीं होने वाला वोल्टेज के साथ, करंट मेरा डायरेक्टली वैरी नहीं होने वाला वोल्टेज के साथ। तो ये एक चीज है, ये conductors के लिए भी पूरा का पूरा वैलिड है नहीं। अगर टेम्परेचर चेंज होता है, लेंथ, मैकेनिकल स्ट्रेन, इनके बारे में अगर कुछ वैल्यू चेंज हो जाती है तो बेटा ये वैलिड नहीं होता है। तो हमने यहाँ पे वही चीज लिखी है, if the physical circumstances of the conductor, that is length, temperature, mechanical stress, अगर ये सारी चीजें कांस्टेंट हो तब जाके मुझे कुछ इस तरह से एक्सप्रेशन मिलेगा, I is directly proportional to V। Okay, समझ में आ रहा है? तो अब इसी का हम आगे कंटिन्यू कर लेते हैं, इसी को आगे कंटिन्यू कर लेते हैं। तो देखो बेटा, ये यूनिवर्सल लॉ क्यों नहीं है, क्योंकि आ, जो चीजें हम अर्थ पे करेंगे वही चीजें अगर मैं Ohm's law के साथ दूसरे प्लेनेट के ऊपर करने की कोशिश करूँ तो वो वहाँ पे वैलिड नहीं होगा। एक चीज, क्योंकि बहुत सारी चीजें वहाँ पे चेंज होने वाली है। जैसे हमने देखा फिजिकल सर्कमस्टेंसेस अगर कांस्टेंट रहे तो वहाँ पे अगर मास के ऊपर जाके हम करने की कोशिश करें तो वहाँ पे बहुत सारे वेरिएशंस आ सकते हैं। अब दूसरी चीज, जो डिवाइसेस इस लॉ को ओबे नहीं करते, फॉर एग्जाम्पल गैसेस, अलग-अलग crystal rectifiers, vacuum tube rectifiers, thermionic valve, transistors, semiconductors, तो ये सारी चीजें क्या है बेटा, नॉन ओहमिक और नॉन लीनियर conductors है। ये क्या है बेटा, नॉन ओहमिक डिवाइसेस या फिर नॉन लीनियर conductors है। तो इसका भी मतलब समझ लेते हैं।
ये आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स है बेटा, तो इनका जो ग्राफ है ना कुछ इस तरह से आ सकता है। इनका जो आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स का ग्राफ है कुछ इस तरह से आ सकता है। नॉन लीनियर conductors या फिर नॉन ओहमिक कंडक्टर, देखना यहाँ पे I directly proportional to V नहीं है इस पर्टिकुलर सेगमेंट में देखा जाए, ओके, डायरेक्टली नहीं है, कुछ अलग ही रिलेशन है। यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे इस सेक्शन में मुझे मिल सकता है I is directly proportional to V, okay, ठीक। तो देखो बेटा, इनके लिए मेरा वी आई कर्व कभी लीनियर नहीं होता। तो सबसे बड़ा वाला लिमिटेशन क्या है तो बेटा ये यूनिवर्सल लॉ नहीं है, मतलब ये हर जगह पे जैसे कुलम्स लॉ वैलिड होता है, ग्रेविटेशनल लॉ वैलिड होता है, उस तरह से ये लॉ कभी भी मेरा वैलिड नहीं होता। इसीलिए इसे कहा जाता है कि ये कोई यूनिवर्सल लॉ नहीं है। आगे बढ़ते हैं। अब देखना बेटा, physical origin of Ohm's law, तो मतलब थोड़ा सा मैथमेटिक्स मुझे यहां पे समझने की कोशिश करनी। क्या मैथमेटिक्स समझना है या फिर फिजिकल सिग्निफिकेंस, वो भी समझ लेते हैं। तो ये जो resistance वाला टर्म आया था ना यहां पे, ये जो resistance वाला टर्म आया था इसे समझने की कोशिश करते हैं। एक्चुअली प्रैक्टिकली resistance होता क्या है उसे समझने की कोशिश करते हैं। <coughs> तो देखो बेटा, जब हम इलेक्ट्रिकल, <coughs> जस्ट अ मिनट, जब हम इलेक्ट्रिकल कंडक्शन के बारे में बात करते हैं तो ये जो इलेक्ट्रिकल कंडक्शन होता है वो मोबाइल चार्ज कैरियर्स के वजह से होता है, ये हमने देखा है। देखा ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है ना गिवन कंडक्टर में वो घूमते रहते हैं, ओके। वो क्या होते हैं बेटा, गिवन कंडक्टर गिवन वॉल्यूम में वो घूमते रहेंगे। अब देखना इनके रैंडम मोशन के टाइम पीरियड में वो क्या करते हैं, electrons collide with the iron cores, okay. Electron के ऊपर इलेक्ट्रॉन जाके टकराएगा नहीं, इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, आयरन कोर के ऊपर जाके टकराने वाला है, okay, with in the conductor. अब अगर मैं इनका रैंडम मोशन एवरेज करने की कोशिश करूं initially before applying the electric field, तो ये रैंडम मोशन क्या है बेटा मेरा, जीरो है। ये हमने सारी चीजें देख ली थी। अब जैसे ही मैं इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करता हूं, okay, now the motion of the electron is combination of the random motion of electron due to the collision and that due to the electric field. अब ये जो टोटल मोशन मुझे मिलने वाला है ये दो चीजों की वजह से मिलने वाला है। सबसे पहले उनके पास तो उनका खुद का रैंडम मोशन है, दूसरी चीज, यहाँ पे उनका मोशन मिलेगा इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से। यहाँ पे उनको मोशन मिलेगा बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड के वजह से। ओके, और ये इलेक्ट्रॉन मेरे ड्रिफ्ट होने लगते हैं under the action of electric field and moves in the opposite direction of the electric field. तो देखो बेटा, जैसे ही मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दी, तो हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक में सीखा था force is equal to Q into E, force is equal to Q into E. तो अब हम यहाँ पे एक चीज कर सकते हैं, तो ये by using the Newton second law, force is equal to mass into acceleration. अगर दूसरा कोई फोर्स इसके ऊपर नहीं है, नेट फोर्स इतना ही है, तो मैं एक्सेलरेशन निकाल सकता हूं। तो यहाँ पे देखना, मैं एक्सेलरेशन निकाल लूंगा इन दोनों को अगर इक्वेट कर दूं। ओके, इक्वेशन वन इक्वेशन टू को अगर यूज करके मैं इक्वेट कर दूं तो मुझे मिल जाएगा Q E is equal to M into A. तो मुझे यहाँ पे एक्सेलरेशन मिल जाएगा बेटा Q E divided by M. मुझे क्या मिलेगा यहाँ पे, एक्सेलरेशन मिल जाएगा Q E divided by M. ठीक है, एक्सेलरेशन मिला। अब मेरे पास और क्या डेटा अवेलेबल है? मेरे पास अवेलेबल है drift velocity. मेरे पास क्या अवेलेबल है बेटा? drift velocity है। दूसरी चीज, हमने एक चीज डिफाइन कर ली थी, रिलैक्सेशन टाइम। हमने क्या किया था बेटा? हमने रिलैक्सेशन टाइम को भी डिफाइन कर लिया था। ठीक है, रिलैक्सेशन टाइम। तो रिलैक्सेशन टाइम क्या था? Time period between the two successive collision. Relaxation time क्या है बेटा? Time period between the two successive collision और drift velocity है। तो देखना बेटा, मेरे इलेक्ट्रॉन के पास drift velocity है, रिलैक्सेशन टाइम है और एक्सेलरेशन भी है। तो ये जो एक्सेलरेशन रहेगा ना, ये एक्सेलरेशन मैं निकाल सकता हूं कुछ इस तरह से, वीडी बाय टाउ। ये एक्सेलरेशन मुझे मिल जाएगा वीडी बाय टाउ। तो एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी है? एक्सेलरेशन की वैल्यू है Q E divided by M which is equal to V D into tau, which is equal to V D into tau. तो ये कुछ इस तरह से मुझे एक्सप्रेशन मिलने वाला है। तो मुझे यहाँ पे drift velocity की वैल्यू मिल जाएगी। मुझे क्या मिलेगा बेटा, यहाँ पे drift velocity की वैल्यू मिलेगा। अब मैं यहाँ पे करंट फाइंड आउट कर सकता हूं। करंट की एक्सप्रेशन हमने फाइंड आउट किया था, I is equal to N A V D into E, I is equal to N A V D into E. तो चलो बेटा, हम यहाँ पे सारी चीजें रखने की कोशिश करते हैं। तो कुछ इस तरह से मुझे यहाँ पे एक एक्सप्रेशन मिलने वाला है करंट का। मुझे यहाँ पे क्या मिलने वाला है बेटा, एक एक्सप्रेशन मिलने वाला है करंट का। करंट का expression N A Q E Tau into E. देखना सही कर रहे हैं क्या हम? तो अब यहाँ पे कुछ चीजें, चल ये Q जो है, ये E जो है, अब मुझे इसको समझना पड़ेगा अच्छी तरह से। तो देखना बेटा, यहाँ पे Q है, यहाँ पे E है। एक काम कर लेते हैं, चार्ज है ना, तो इस Q को मैं रिप्लेस करने वाला हूं, इस Q को मैं E के साथ रिप्लेस करने वाला हूं। देखना यहाँ पे अच्छी तरह से देखना, मैं थोड़ा सा कुछ चीज यहाँ पे समझने की कोशिश कर रहा हूं। तो ये क्या हो जाएगा, ये मुझे मिल जाएगा I is equal to N A E into E, E square, N A into E square into E into tau divided by M, divided by M. अब इस एरिया को मैं इस साइड डिवाइड कर देता हूं, I by A which is equal to N E square E into tau by M. समझ में आ रहा है ये चीज? अब I by A क्या है बेटा, तो ये तो है करंट डेंसिटी। I by A क्या है, ये है करंट डेंसिटी। ओके, अब इलेक्ट्रिक फील्ड मुझे यहां पे क्या मिलने वाला है, मुझे यहां पे मिलने वाला है N E square into tau by M, N E square into tau by M. तो देखो बेटा, तो यहां पे करंट डेंसिटी भी मिली। मुझे करना क्या है, फिजिकल सिग्निफिकेंस समझने की कोशिश करना है। मेरे पास है V is equal to I into R, V is equal to I into R. Now what is, what is V? तो ये पोटेंशियल है, ओके। तो मुझे एक रिलेशन पता है बेटा, इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल के बीच में एक रिलेशन पता है। क्या रिलेशन है? E is equal to V by D. Since मुझे ये चीज पता है E is equal to V by D, okay. लेकिन मेरा, मैं यहाँ पे मान रहा हूं कि लेंथ मेरा L है, मेरा लेंथ कितना है, मेरा लेंथ है L, ठीक। मेरा लेंथ कितना है बेटा यहाँ पे, मेरा लेंथ है L। तो मुझे V मिल जाएगा E into L, V is equal to E into L. तो देखो, अगर मैं यहां से E की वैल्यू निकाल सकता हूं, टेक्स्ट बुक में आपने अलग है, मैं थोड़ा सा अलग तरीके से इसे अप्रोच करने की कोशिश कर रहा हूं। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू मुझे मिल जाएगी m divided by N E square into tau which is equal to E, which is equal to E. तो देखो बेटा, V is equal to E into L. Text book में अलग है, टेक्स्ट बुक में देखना, टेक्स्ट बुक में VD निकालने के बाद, टेक्स्ट बुक में VD निकालने के बाद डायरेक्टली ये वाला रिलेशन यूज किया गया है, that is relation between the drift velocity and relation between the drift velocity and current, ये वाला रिलेशन डायरेक्टली यूज किया गया है टेक्स्ट बुक में, लेकिन मैं थोड़ा सा अलग तरीके से इसे कर रहा हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक चीज हम दो अलग अलग तरीके से कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी आई है मेरे पास, J into M, J into M N E square into tau into L, N E square into tau into L. J को क्या लिख सकते हैं बेटा, J को लिख सकते हैं हम I by A M into N E square tau into L. तो देखो बेटा, तो ये resistance जो मिलता है ना, resistance मुझे यहां से मिलता है। अगर मैं इसको कुछ इस तरह से लिख लूं, कुछ इस तरह से लिख लूं, हमने एक चीज सीखी है, क्या सीखी है बेटा? Resistance R is equal to rho L by A, resistance R is equal to rho L by A. थोड़ा सा ध्यान से देखना, तो ये अगर पूरा resistance का टर्म होने वाला है, ये resistance का टर्म किस तरह से बनेगा, V is equal to R I. अगर मैं इन दोनों को कंपेयर कर लूं, अगर मैं इन दोनों को कंपेयर कर लूं तो मुझे मिल जाएगा R is equal to, मुझे मिल जाएगा बेटा R is equal to M into L divided by N E square into tau into A, N E square into tau into A. अगर मैं इन दोनों को अब कंपेयर करने की कोशिश करूं, इन दोनों को, ये क्या है तो ये resistivity है, ये क्या है बेटा तो ये मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, ये resistivity, ये है बेटा मेरा resistivity, ठीक है। अगर मैं इन दोनों को कंपेयर करने की कोशिश करूं तो मुझे यहां पे resistivity मिलेगी which is equal to M N E square into tau, N E square into tau. अपने टेक्स्ट बुक में देखना, डायरेक्टली इसे डिफाइन करने की कोशिश की है, लेकिन मैंने क्या किया है, जो हमें पता है, जो हमें पता है मैंने सबको क्लब करने की कोशिश की है और उसके बाद हम यहां पे resistivity का एक्सप्रेशन फाइंड आउट कर रहे हैं। अब what is conductivity, ये resistivity है तो reciprocal of resistivity is called as a conductivity. ये होता है बेटा मेरा कंडक्टिविटी। तो कंडक्टिविटी किस तरह से मिल जाएगा, मुझे मिल जाएगा N E square tau by M, N E square tau by M, कुछ इस तरह से मुझे कंडक्टिविटी मिलने वाला है। तो देखो अलग अलग एक्सप्रेशन मैं यहां पे फाइंड आउट कर सकता हूं। तो फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है इस चीज का, तो resistance, what is resistance, तो एक मटेरियल का प्रॉपर्टी है बेटा जो कुछ इस पैरामीटर के ऊपर डिपेंड करता है। और यहां पे ये जो टर्म मुझे दिखाई दे रहा है ना, इसी टर्म को हम कहते हैं बेटा resistivity, इसी टर्म को हम कहते हैं resistivity. ये मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है। Resistivity क्या, मटेरियल की प्रॉपर्टी और टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है, टेम्परेचर के ऊपर। अब थोड़ा सा इसे भी समझ लेते हैं। जैसे ही टेम्परेचर बढ़ेगा, ध्यान से देखना, जैसे ही टेम्परेचर बढ़ेगा, resistance का मैं फॉर्मूला लिख देता हूं, resistance R is equal to M into L divided by N E square tau into A. क्या क्या होने वाला है देखना, मैं बोलने वाला हूं कि टेम्परेचर बढ़ा, टेम्परेचर बढ़ा, ठीक है, एनर्जी मिली, एनर्जी मिलने की वजह से क्या हुआ बेटा, वाइब्रेशन ज्यादा होने लगे, वाइब्रेशंस वहां पे क्या होने लगे, ज्यादा होने लगे। वाइब्रेशन ज्यादा हो रहे हैं मतलब क्या, कोल्यूजन फास्ट हो रहा है। टेम्परेचर बढ़ने की वजह से कोल्यूजन जो होता है ना मेरा फास्ट होता है। कोल्यूजन क्या होता है, कोल्यूजन फास्ट होता है। कोल्यूजन फास्ट हो रहा है, इसका मतलब रिलैक्सेशन टाइम जो है, that is time period between the two successive collision, relaxation time मेरा घटने वाला है। रिलैक्सेशन टाइम क्या होने वाला है बेटा, मेरा घटने वाला है। समझ में आ रहा है? रिलैक्सेशन टाइम मेरा घटेगा। अगर रिलैक्सेशन टाइम घटने वाला है तो एक चीज याद रखना बेटा, रिलैक्सेशन टाइम और resistance में इनवर्स प्रोपोर्शन है। अगर ये घटा तो इन शॉर्ट ये बढ़ा, अगर रिलैक्सेशन टाइम घटा तो resistance बढ़ा। तो इसीलिए हमने सेमीकंडक्टर में, सेमीकंडक्टर में याद करना बेटा, हमने resistivity कंडक्टिविटी का भी फंडा यूज किया था, resistivity कंडक्टिविटी का भी फंडा यूज किया था with the temperature, with the temperature. देखो resistance बढ़ा, resistance बढ़ा मतलब resistivity सॉरी कंडक्टिविटी घटी, resistance बढ़ा मतलब क्या हुआ बेटा, कंडक्टिविटी मेरा घटा। तो इसी का मतलब मुझे कुछ इस तरह से एक्सप्रेशन मिला, मिला था, याद है ये वाला ग्राफ हमने ड्रॉ किया था, टेम्परेचर डिपेंडेंस, ये हमने सेमीकंडक्टर में ड्रॉ किया था बेटा टेम्परेचर डिपेंडेंस। तो ये आता कहां से, तो यहां से आता है, ये मेरा यहां से आता है, ओके ठीक। तो ये चीज था बेटा जो हमारे टेक्स्ट बुक में अच्छी तरह से नहीं दिया है, कुछ अलग तरीके से वहां पे किया है, मैं तो कहूंगा कि वहां पे डायरेक्टली ही किया गया है। चलो अब हम थोड़ा सा समझ लेते हैं कि मुझे यहां पे सिग्मा मिला, this is called as a sigma, ये सिग्मा होता है, समझ लो, कंफ्यूज मत होना। ये होता है रो आर एच ओ, ये क्या होता है बेटा, रो आर एच ओ। तो ये जो सिग्मा है तो ये N E square tau by M मुझे मिला है। अब मैं थोड़ा सा इलेक्ट्रिक फील्ड इस एक्सप्रेशन की तरफ जाने की कोशिश करता हूं, तो ये देखना ये एक्सप्रेशन अब मॉडिफाई होने वाला है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड किस तरह से मिला था, इस तरह से, तो ये मुझे मिल जाएगा बेटा J by sigma, J by sigma which is equal to E, J by sigma which is equal to E. तो मुझे यहाँ पे करंट डेंसिटी मिलेगी, current density is equal to, uh, sigma into E, current density is equal to sigma into E. ये वाला एक्सप्रेशन भी हमें टेक्स्ट बुक में दिया गया है। तो यहां पे जो पॉइंट बाकी था उसकी तरफ चलते हैं, that is current density in terms of इलेक्ट्रिक फील्ड मैं इसी को लिख सकता हूं बेटा रो, मैं इसी को लिख सकता हूं रो, कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो ये थोड़ा सा याद रखना ये एमसीक्यू के लिए, ये एमसीक्यू के लिए। सीईटी में देखा जाए तो ये चैप्टर है नहीं सीईटी में, लेकिन अगर आप NEET और JEE करने की कोशिश कर रहे हो तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। ओके, ठीक, आगे बढ़ते। तो ऑलमोस्ट ये आज का अपना सेशन खत्म हुआ है। तो देखना बेटा आज के हमने इस सेशन में क्या-क्या समझने की कोशिश की। तो आज के इस सेशन में हमने electric field, sorry electric current को डिफाइन किया, उसका डायरेक्शन समझने की कोशिश की, कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ फ्लो क्या होता है और इलेक्ट्रॉन फ्लो क्या होता है उसे समझने की कोशिश की। ठीक, उसके बाद हमने देखा बेटा drift velocity, drift velocity उसका डेफिनेशन, रिलैक्सेशन टाइम, मोबिलिटी भी समझने की कोशिश की। अब करंट और drift velocity में ये रिलेशन है तो ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, कॉलेज के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये डेरिवेशन इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ये चीज देख ली। उसके बाद हमने देख लिया बेटा Ohm's law, Ohm's law उसके लिमिटेशन, एक ही लिमिटेशन है बेटा, ये यूनिवर्सल लॉ है नहीं, और जो कि नॉन ओहमिक कंडक्टर है वहां पे ग्राफ मेरा लीनियर होता नहीं, मतलब ये वहां पे फॉलो किया नहीं जाएगा। और physical significance, physical significance of Ohm's law, तो ये भी चीज हमने अच्छी तरह से देखने की कोशिश की। ठीक है, तो ये सारी चीजें हमने आज की सेशन में कवर कर लिया। तो बेटा आप लोगों को इसके ऊपर होमवर्क है, तो लगभग चार क्वेश्चन है, चार एमसीक्यू है, इजी इजी वाले क्वेश्चन है, कुछ प्रीवियस कॉन्सेप्ट भी आप लोगों को यूज करने पड़ेंगे। जैसे यहाँ पे देखना पोटेंशियल डिफरेंस दिया गया है, करंट दिया गया है, the number of electrons striking the target per second, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ पे पूछा गया है, तो अच्छी तरह से करने की कोशिश करना, ये क्वेश्चन होमवर्क के लिए होगा। सिमिलरली यहाँ पे भी एक क्वेश्चन है होमवर्क के लिए, drift velocity के साथ है बेटा, तो यहाँ पे भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पूछे गए हैं in one metre of the beam, ये भी क्वेश्चन आप लोगों को होमवर्क होगा, और ये वाला क्वेश्चन भी आप लोगों के लिए होमवर्क होगा, तो कर लेना अच्छी तरह से। अगर नहीं आता तो आप डाउट सेक्शन में आके वहां पे डाउट डाल सकते हो, या फिर आप डायरेक्टली कमेंट सेक्शन में एक दूसरे का आंसर भी चेक कर सकते हो। तो ये सारी चीजें आप लोगों को होमवर्क के लिए रहेगी। ठीक है, तो बेटा ये तो था आज का सेशन। आज की सेशन में हमने बहुत सारी चीजें इस चैप्टर से कवर करने की कोशिश की। अगर आपको कुछ डाउट हो तो yes you can comment in the comment section. Okay, तो बेटा फिर मिलेंगे अगले लेक्चर में इसी के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय महाराष्ट्र।